Principles of Systematics module eight. इस मॉड्यूल के अंदर हम Five Kingdom Classification के बारे में पढ़ेंगे। Five Kingdom Classification को समझने से पहले ये जानना ज़रूरी है कि शुरू के अंदर सिर्फ दो किंगडम्स एग्जिस्ट किया करती थी। इसमें जो पहली किंगडम थी वो प्लांट्स और दूसरी किंगडम एनिमल्स के मुतालिक थी। प्लांट्स ऑटोट्रॉफ होते हैं, ये अपनी खुराक खुद तैयार कर सकते हैं, जबकि एनिमल हेटरोट्रॉफ्स होते हैं, ये अपनी खुराक खुद तैयार नहीं कर सकते, बल्कि ये अपनी खुराक के लिए डिपेंड करते हैं दूसरे ऑर्गेनिजम्स के ऊपर, जिसमें प्लांट्स शामिल हैं। अब इस टू Kingdom Classification सिस्टम के अंदर एक प्रॉब्लम था कि बहुत सारे ऑर्गेनिज्म ऐसे थे जिनके अंदर दोनों किस्म के करैक्टर्स थे, यानी प्लांट्स की तरह के करैक्टर्स भी उनके अंदर शामिल थे और एनिमल्स के अंदर के करैक्टर भी शामिल थे। फॉर एग्जांपल अगर हम युगलीना की बात करें, युगलीना एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है, इसके अंदर क्लोरोफिल मौजूद होता है, ये अपनी खुराक खुद तैयार कर सकता है, लेकिन अगर इनको अंधेरे के अंदर रखा जाए तो ये अपना मोड ऑफ न्यूट्रिशन चेंज कर लेते हैं, क्योंकि इनके अंदर अंधेरे के अंदर फोटोसिंथेसिस नहीं होती, तो ये हेटरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन इख्तियार कर लेते हैं। तो ऐसे तमाम ऑर्गेनिजम्स को ना ही प्लांट के अंदर एडजस्ट किया जा सकता था, ना ही एनिमल्स के अंदर। तो ऐसे ऑर्गेनिजम्स को एडजस्ट करने के लिए अर्नस्ट हैकल ने 1866 के अंदर एक और किंगडम इंट्रोड्यूस करवाई जिसका नाम प्रोटिस्टा था। प्रोटिस्टा के अंदर ऐसे तमाम ऑर्गेनिज्म जो यूनिसेलुलर और या ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनके साथ इस किस्म के इश्यूज थे उनको एडजस्ट किया गया। इसके बाद ई कैटन ने 1937 के अंदर एक और टर्म इंट्रोड्यूस करवाई, प्रोकैरियोट या प्रोकैरियोटिक। प्रोकैरियोटिक के अंदर बैक्टीरिया को रखा गया क्योंकि ये प्रोकैरियोट्स हैं, इनका जो न्यूक्लियस है उसके गिर्द न्यूक्लियर बाउंड्री नहीं है। इसी तरीके से इसने यूकैरियोट की टर्म इंट्रोड्यूस करवाई और इसके अंदर ऐसे ऑर्गेनिजम्स को रखा गया जिनके अंदर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन मौजूद होती है। उसके बाद रॉबर्ट विटेकर ने 1967 के अंदर Five Kingdom Classification इंट्रोड्यूस करवाई और रॉबर्ट विटेकर की जो Five Kingdom Classification थी इसको मार्गुलस और श्वास ने मॉडिफाई किया और ये मॉडिफिकेशन 1988 के अंदर की। मार्गुलस और श्वास ने जो Five Kingdom Classification, इसने भी फाइव ही किंगडम बनाए, लेकिन इसने इन दोनों ने कुछ मॉडिफिकेशन की और इस मॉडिफिकेशन के नतीजे में कुछ नेमिंग के अंदर चेंज आया। इसमें इन्होंने जो बेसिक सेल ऑर्गेनाइजेशन है या मोड ऑफ न्यूट्रिशन है उसके साथ साथ जेनेटिक्स को भी जहन में रखा। अब रॉबर्ट विटेकर की जो Five Kingdom Classification थी इसके अंदर जो पहली किंगडम थी वो मोनेरा थी। मोनेरा के अंदर प्रोकैरियोट्स शामिल हैं। प्रोकैरियोट्स क्या हैं? ये ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जिसके अंदर न्यूक्लियस के गिर्द न्यूक्लियर मेम्ब्रेन मौजूद नहीं होती, जैसे बैक्टीरिया। इसके बाद दूसरी जो किंगडम थी प्रोटिस्टा। प्रोटिस्टा के अंदर यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म या सिंपल मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म शामिल हैं, ये यूकैरियोटिक हैं। इसी तरीके से तीसरी जो किंगडम थी फंजाई। फंजाई के अंदर ऐसे ऑर्गेनिज्म शामिल हैं जो कि एब्जॉर्प्टिव नेचर के होते हैं। ये अगर इनकी सेल वॉल की बात करें तो इनकी जो सेल वॉल है उसके अंदर सेलुलोज की बजाय काइटन मौजूद होती है, जबकि जो प्लांट्स हैं उनके अंदर जो सेल वॉल है वो सेलुलोज से बनी होती है। इसी तरीके से जो नेक्स्ट कैटेगरी थी वो प्लांटी। प्लांटी के अंदर तमाम मल्टी सेलुलर यूकैरियोटिक प्लांट्स शामिल किए गए और इसी तरीके से जो आखिरी किंगडम थी वो एनिमेलिया थी। एनिमेलिया के अंदर तमाम मल्टी सेलुलर जो एनिमल्स थे और यूकैरियोटिक भी थे उनको शामिल किया गया। 1988 के अंदर मार्गुलिस और शवाज ने Five Kingdom Classification के अंदर थोड़ी सी मॉडिफिकेशन की। जैसे कि हमने जिक्र किया कि मार्गुलिस और शवाज ने जब ऑर्गेनिज्म की क्लासिफिकेशन की तो mode of nutrition, cellular organisation के साथ साथ जेनेटिक बेसिस को भी कंसिडर किया। इन्होंने जो पहला चेंज किया, इन्होंने कहा कि मुनेरा जो किंगडम है, मुनेरा के अंदर हम प्रोकैरियोट्स को रखते हैं और प्रोकैरियोट ऐसे ऑर्गेनिज्म है जिसके अंदर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन मौजूद नहीं है। तो क्योंकि मुनेरा के अंदर हम प्रोकैरियोट्स को रखते हैं तो इसका नाम मुनेरा की बजाय प्रोकैरियोटा होना चाहिए, तो इन्होंने इसका नाम चेंज किया। इसी तरीके से एक और जो इन्होंने मॉडिफिकेशन की, प्रोटिस्टा किंगडम का नाम चेंज कर इन्होंने प्रोटॉक्टिस्टा किया।